Hello students, welcome to PVR study. साथियों, आज आप देखेंगे CTET, SUPER TET और UPTET की क्लास नंबर बारह, ट्वेल्व नंबर। देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल होंगे, क्लास चाहे छोटी हो या बड़ी, लेकिन सवाल ज़्यादा होंगे। पहला क्वेश्चन है, बार लगा है इस पर और सभी पे बार लगा है। आपको पता है इसका अगर हम बेसिक निकालें एक एक का तो बहुत लंबा हो जाता है। सिर्फ जीरो पॉइंट सिक्स पे बार जो लगा है इसको लगाएंगे तो पाँच मिनट लगेगा, लेकिन हमें जल्दी से जल्दी इसमें से कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो परीक्षा में हम ऐसी स्थिति में क्या करेंगे, शॉर्टकट में हम करेंगे जैसा कि आप ये जान लो कि जितने गिनती पे बार लगा है उस गिनती को लिखोगे। अगर एक गिनती पे बार है तो नीचे वन टाइम नाइन लिख दोगे, और अगर ये सिक्स सेवन ऐसे बार लगा है, जीरो पॉइंट ऐसे है, तो इसका मतलब आप सिक्स सेवन इसके नीचे डबल नाइन लिखोगे। मतलब जितनी गिनती पे बार है उतनी बार नीचे नाइन। अगर यहाँ वन हो गया, इस पे भी बार था पूरे पे, तो यहाँ पे तीन बार नौ रहेगा, ये याद रखना। ये छोटी सी ट्रिक है यहाँ पर, ठीक है। अब इसको हल करना बहुत ही आसान है, सिंपल सा है एकदम, बहुत ही आसान है। इसी तरह से आप दूसरा वाला भी कर लोगे और तीसरा वाला भी कर लोगे। सभी के आप देखो तो हर बराबर हैं, आप अंश अंश को जोड़ लोगे, सात छः तेरह, अरे भाई वैसे जोड़ लो इक्कीस हो जाएगा, ये काट दोगे तीन से, तीन सत्ते इक्कीस, तीन त्रिका नौ। फाइनल में डेसिमल में चेंज करोगे टू पॉइंट थ्री आएगा, और सभी पे चूंकि वन वन डिजिट पे बार था तो आप यहाँ पे बार लगा दोगे, ये आंसर हो गया, है ना। कितना अच्छी कमाल की ट्रिक, कितना जल्दी से आंसर आ गया आपका, ये पहला हो गया। जल्दी नोट करिए, अगले क्वेश्चन पे हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखो भाई, क्लास चाहे छोटी हो या बड़ी हो, लेकिन आप कॉन्सेप्ट समझते चलिए, एग्जाम में ऐसे ऐसे सवाल आ जाएंगे और आप चुटकियों में हल कर ले जाएंगे। समझाने में दो मिनट भले लग जाए, लेकिन अगर खुद से करोगे तो दस सेकंड में कर पाओगे। ये सवाल देखो बहुत ही सिंपल सा है भाई। आ, कह रहा है इसका मान क्या होगा, डेसिमल लगा है, ऑप्शन इसमें दिए गए हैं। CTET, UPTET, SUPER TET में ऐसे ही सवाल आते हैं, याद रखना, सेम टू सेम आ जाएंगे, अंक भी नहीं बदलेगा, लेकिन आप इनको तरीका समझे रहो, सेकंडों में कर ले जाओगे। मैं समझाता हूँ एक मिनट में, आप दस सेकंड में करोगे, लेकिन सीख लो तब। इसमें से कोई एक ऑप्शन सही होगा, आपको सिंपल में ऐसे समझ लेना है। इनको नीचे ऊपर लिखो या ना लिखो, आपको पता है इस पे तीन डिजिट पे पॉइंट लगा है, इस पे दो पे है, दो पे है, दशमलव के जस्ट नीचे ही दशमलव होना चाहिए, टेढ़ा मेढ़ा नहीं होना चाहिए। इसके नीचे कुछ नहीं, वन, ये टू हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, ये पॉइंट और ये जीरो। तो भैया इसमें से तो कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा है मुझे लग रहा है का। ओहो, ये क्या था, ये वन था ना, यानी कितना हो गया one point one two one, B number option right. जल्दी से नोट कर लो फटाफट, आप लोग बहुत जल्दी करिए, स्क्रीनशॉट लेते जाइए, आगे बढ़ते जाइए। बहुत ही मस्त सवाल हैं दशमलव वाले, ये कोई मैं बेसिक कॉन्सेप्ट कहीं नहीं बता रहा हूँ, एक प्रकार से समझ लो, इसमें सब में आप ट्रिक ही लगा रहे हो, है ना। दो सवाल हो गए।
अगला सवाल नंबर देखो, बहुत ही आसान है, वेरी सिंपल सा है यार। आ, देखो इसको कह रहा है इसमें से कौन सा मान सही होगा, डेसिमल में दिया गया, बहुत ही सिंपल सा है। आप क्या करोगे, इसको ऐसे करोगे कि दशमलव जस्ट नीचे ही रहे एकदम सीध में, बाकी जो गिनती इधर उधर हो जाए उनसे कोई मतलब नहीं है, लेकिन दशमलव सीधाई पे रहना चाहिए, बिल्कुल टेढ़ा मेढ़ा नहीं करना। इसमें से ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है, तो इसमें हमें लगता है कि नॉन ऑफ these का ऑप्शन होगा डी नंबर। आप देख लो ट्राई करके जो भी होगा फिलहाल। चलो देखते हैं, जिसके नीचे कुछ नहीं उसके नीचे आप जीरो लिख दोगे। जैसे देखो ये फोर था तो फोर को हम फोर पॉइंट जीरो जीरो लिख सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ना है। अब इसके नीचे देखो, आ, यहाँ पे देखो इसके नीचे तो फोर आ गया, इसके नीचे कुछ नहीं, यहाँ जीरो लिख दो, यहाँ पे कुछ नहीं तो आप शून्य लगा दो, बराबर हो जाए। मैं समझा रहा हूँ जिससे आपको कन्फ्यूजन ना हो। इसके ऊपर कुछ नहीं है तो आप जितना जगह कुछ नहीं उतना जगह शून्य लगा दो, ये लो सब बराबर हो गया ना। अब आप जोड़ लो, कोई दिक्कत नहीं है। आ, ये देखो फोर फोर एट और ये फोर फोर एट, यहाँ पे पॉइंट, और ये चार पंचे बीस हासिल दो, चार चार आठ दो दस हासिल एक और चार एक पाँच, five double zero point eight eight इसका आंसर होगा। इसमें से कोई ऑप्शन सही नहीं है, इसलिए नन ऑफ these होगा, है ना। कितना आसान, मतलब तीन मिनट में तीन सवाल है ना। जल्दी जल्दी फटाफट लिखते जाओ। ये सवाल देखो कितना आसान है, वेरी सिंपल सा है, लेकिन ये थोड़ा सा मुश्किल भरा आपको लग रहा है ना। ये किसके बराबर है, ध्यान दीजिए। कह रहा है कि two point three three into two point three three plus zero point three three into zero point three three minus का zero point six six into two point three three, ये किसके बराबर है। अगर आप देखो तो इसमें इनडायरेक्ट रूप में एक फार्मूला लग रहा है, वो क्या है, वो ये है कि अगर हम इसको ए मान लें तो ये ए गुणा ए हो रहा है, ए का स्क्वायर हो जाएगा, और प्लस ये बच्चा अगर इसको बी मान लें हम ये थ्री वाले को, तो ये हो रहा है बी का स्क्वायर, और माइनस आप कहोगे यहाँ टू ए बी कहाँ हो रहा है, टू ए बी हो रहा है, कैसे हो रहा है। देखो ये ए तो वहाँ है लास्ट में, लेकिन बी छुप गया है। बी काहे छुप गया पता है, हम ये चीज़ जो है ये इतना को हम लिख सकते हैं two into zero point three three, इसमें कोई मुसीबत नहीं ना, यानी टू ए बी, भाई ये बी पहले ए बाद में, कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, आप कह सकते हो टू ए बी, फार्मूला बन रहा है ना। तो मतलब हम इसे कह सकते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर, यानी कि टू पॉइंट थ्री थ्री और माइनस बी यानी जीरो पॉइंट थ्री थ्री का होल स्क्वायर। ये शॉर्टकट हो गया ना, इसको घटाओगे दो आएगा, सिंपल सा क्या आएगा टू आएगा, टू का होल स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा भाई साहब, फोर आएगा, है ना। कितना आसान, जल्दी से लिख लीजिए फटाफट, देर मत करिए, और वीडियो को शेयर जरूर करना, ऐसे ही बेहतरीन क्लास आपके लिए आएंगी, भले क्लास छोटी हो लेकिन सवाल ज़्यादा होंगे। चलिए जल्दी आगे बढ़ते हैं हम लोग, बहुत ही बेहतरीन सवाल है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछे गए हैं पहले। देखिए पांचवा एक और सवाल, लास्ट सवाल आज की इस क्लास का, बहुत ही छोटी क्लास है, बहुत ही प्यारी क्लास है, इसका आंसर आप लोग मुझे बता दो। आ, इसकी अगर आप लोग कहो तो मैं ऑप्शन भी देता हूँ, तीन दो एक पाँच। चलो बहुत सिंपल सा है भाई, आप एक बात देखो, ये ए का स्क्वायर बन जाएगा, ये बी का स्क्वायर बन जाएगा बच्चा, लेकिन टू ए बी नहीं बन रहा है ना, बनेगा। देखो ये सिंपल सी बात है, ये देखो ये ए का मान दिया है, बी जो है ना ये ये यहाँ पे छिपा है, यानी ये चीज़ जो है आप इसकी जगह पे लिख सकते हो 1.32 की जगह पे। तो इस तरह से आपका 1.66 माइनस 0.66 बचेगा, बच्चा घटाओगे 1 का स्क्वायर आएगा, फाइनल में 1 आंसर हो जाएगा। कितना आसान है ना। तो ये पांच क्वेश्चन आपको कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइए और इस क्लास को खूब शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा व्यू जाएंगे। हम ऐसे ही बड़ी बड़ी क्लास देंगे, एक एक दो दो घंटे की क्लास देंगे, सैकड़ों क्वेश्चन एक क्लास में करवाएंगे, टॉप कर जाओगे आप लोग। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, दिल से शुक्रिया इस क्लास को देखने के लिए। अगर आप इसे यूट्यूब पे डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो शेयर जरूर करें, और अगर आप इस क्लास को ऐप में सिस्टम से लिए हैं, देख रहे हैं अच्छी तरह से, तो आप ध्यानपूर्वक देखें और नोट करें।